राधे राधे मेरे प्यारे भाइयों, बहनों, माताओं व बंधुओं, Sanskar Ki Baatein चैनल में आपका स्वागत है। बंधुओं, आज मैं आपको अपनी वीडियो में बताने जा रही हूँ कि दिवाली के दिन धन प्राप्ति के लिए आप क्या उपाय करें जो कि प्राचीन काल से ही चले आ रहे हैं। बंधुओं, दिवाली जो कि कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की अमावस्या तिथि को आती है, इस बार 24 अक्टूबर की है। बंधुओं, वैसे तो दिवाली इस बार चौदस तिथि में आ रही है और अमावस्या तिथि 24 अक्टूबर को शाम को लग जाएगी। बंधुओं, आपको एक बात और बता देना चाहती हूँ, जो लोग अमावस्या के दिन सतियों का पूजन करते हैं या फिर अपने वड वडेरों का पूजन करते हैं, वे आप अमावस्या की जगह चौदस तिथि को ही कर लें, अर्थात 24 अक्टूबर को सुबह ही कर लें, क्योंकि 25 अक्टूबर को ग्रहण लग रहा है। बंधुओं, दिवाली की रात को जो घर से दरिद्र निकाला जाता है वह आप सुबह साढ़े चार बजे तक कर लें। बंधुओं, हर मनुष्य की इच्छा रहती है कि हम दिवाली पर कुछ ऐसा विशेष करें कि जिससे माँ लक्ष्मी हमारे घर में स्थायी वास करें। बंधुओं, हर इंसान की इच्छा होती है कि माँ लक्ष्मी हमारे घर में निवास करें और हम कुछ ऐसा विशेष करें। बंधुओं, दिवाली के दिन घर की अच्छे से साफ सफाई करें। प्रातःकाल ही घर के मुख्य द्वार को खूब सुंदर सा सजाएं ताकि माँ लक्ष्मी आपके घर में प्रवेश करें और स्थायी वास करें। बंधुओं, माँ लक्ष्मी मुख्य द्वार को विशेष रूप से देखती हैं, इसलिए दिवाली की सुबह ही आप घर की दहलीज को शुद्ध पानी से धोएं और वहां पर एक स्वस्तिक बनाएं और स्वस्तिक बनाने के बाद उस पर फूल और चावल चढ़ाएं। ऐसा करने से माँ लक्ष्मी का आपके घर में स्थायी वास अवश्य ही होगा। बंधुओं, दिवाली आप सभी जानते हैं दीपों का पर्व है।
इस महापर्व पर लक्ष्मी स्वयं धन प्राप्ति का वरदान देती हैं। इस दिन माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए कुछ उपाय किए जाते हैं। कहा जाता है इस दिन माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए जो उपाय किए जाते हैं उसका प्रभाव आपको साल भर दिखाई देता है। साल भर सुख समृद्धि आपके यहाँ बनी रहती है। बंधुओं, अब मैं आपको कुछ पौराणिक उपाय बताऊंगी जिन्हें करने से आपकी कमाई में बहुत वृद्धि होगी। बंधुओं, दिवाली की पूजन करने के बाद शंख की ध्वनि अवश्य करें। ऐसा करने से घर में दरिद्रता का वास नहीं होगा और घर में माँ लक्ष्मी का वास बना रहेगा। दिवाली पूजन के बाद अभिमंत्रित हकीक रतन पूजन कर उसे धारण करें। ऐसा करने से अगर आपकी आर्थिक स्थिति ठीक नहीं है तो आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत हो जाएगी। इस बात का ख्याल रखें कि जिन लोगों की कुंडली में शनि और मंगल का योग है उन्हें इस मंत्र को धारण नहीं करना चाहिए। इसी के साथ अगर आप धन संपत्ति प्राप्त करना चाहते हैं तो दिवाली के दिन अपने घर या फिर व्यावसायिक स्थान पर अपना पूजा स्थल पर लक्ष्मी गणेश यंत्र स्थापित करें। यदि आप अपार धन संपत्ति पाना चाहते हैं तो दिवाली के दिन श्री यंत्र, गणेश लक्ष्मी यंत्र, कनक धारा यंत्र और कुबेर यंत्र का पूजन अवश्य करना चाहिए। कहा जाता है इन यंत्रों का पूजन करने से व्यक्ति को धन से संबंधी परेशानियों का सामना नहीं करना पड़ता। बंधुओं, दिवाली पूजन में माँ लक्ष्मी की पूजा में ग्यारह अभिमंत्रित पीली कौड़ियाँ माँ लक्ष्मी को अर्पित करें। अगले दिन लाल कपड़े में बांधकर अपने गले या तिजोरी में रख दें। ऐसा करने से धन में वृद्धि होगी। दिवाली के दिन भगवान विष्णु और माँ लक्ष्मी के मंदिर में जाएं। माँ लक्ष्मी को लाल रंग के वस्त्र अर्पित करें। ऐसा करने से आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत होगी। इतना ही नहीं, आप पर धन का किसी भी तरह का अभाव नहीं रहेगा। यदि कोई व्यक्ति अपने पुराने कर्ज से परेशान है तो दिवाली के दिन माँ लक्ष्मी को सफ़ेद रंग की मिठाई का भोग लगाएं और फिर उसे गरीबों में बांट दें। ऐसा करने से आपको पुराने कर्ज से जल्दी ही राहत मिल जाएगी। बंधुओं, दिवाली की शाम सूर्यास्त होने से थोड़ा समय पहले बरगद की जटा में एक गांठ बांध देते हैं तो आपको अचानक धन प्राप्ति के योग बनते हैं। धन प्राप्ति के बाद उस बांधी हुई गांठ को खोलना ना भूलें। अगर आप आर्थिक संकटों से जूझ रहे हैं तो दिवाली के दिन पीपल के पेड़ के नीचे सात दीप प्रज्वलित करके पीपल के वृक्ष की सात बार परिक्रमा करें। ऐसा करने से आप आर्थिक संकटों से मुक्त हो जाएंगे। आर्थिक संकटों से मुक्ति के लिए दिवाली के दिन मिट्टी के बर्तन में शहद भरकर ऊपर से ढक दें। इसके बाद उसे किसी सुनसान स्थल पर गाड़ दें। ऐसा करने से व्यक्ति सभी प्रकार के आर्थिक संकटों से मुक्ति पा लेता है। बंधुओं, दिवाली के दिन सुबह जल्दी उठकर स्नान आदि करने के बाद माँ लक्ष्मी को तुलसी के पत्तों से बनी माला अर्पित करें। ऐसा करने से व्यक्ति के धन में वृद्धि होती है। बंधुओं, यदि आप इन छोटी छोटी बातों को दिवाली के दिन अपनाएंगे तो देखना माँ लक्ष्मी का आपके घर में स्थायी वास रहेगा। बंधुओं, यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करने के साथ साथ शेयर अवश्य करें और यदि आपको कुछ लाभ हो तो कमेंट बॉक्स में राधे राधे अवश्य लिखना।